सावन सोमवार जब आप हम बहुत सारे लोग महादेव की आराधना के लिए महादेव के मंदर जाते हैं जल चड़ाते हैं कावड़ आत्राय निकल रही होती है बहुत सारी चीज़े होती है सावन मास बोला जाता है इस समय रेलवे भी बहुत सारी गाड़ियां चलाता है बहुत सारे अरेज़्मेंट्स करता है शड़ालूओं के लिए जो एक जगा से दूसरे जगा यानि की तीर तिसल जा सकें वहाँ पे जाके महादेव की आराधना कर सकें देश में बहुत सारे शिवलिंग है जोत्रिलिं नास इसना वहाँप है कुछ दिनों के लिए है और इंदौर सेह और के दिन चलेगी में इसमैंश्ट इंड़ाइन से मुitल और नंबर प्रें करते हैं पक्रेंडरि Expect की कि Labsी से रागाय चलेगी थे本े फिनलियू एργानत tract ौभस यस ज्नाश्म पूरे विश्म में विख्यात महादेव का महाकलेश्वा मंदिर है जहाँ पे श्रद्धालू दूर दूर से आते हैं बस उसी लिए ये ट्रेन भी चल रही है कि राजिस्थान के कोटा से और बीच में बहुत सारे स्टेशन से श्रद्धालू को लेते हुए जैन आये और फिर चालिस पे ये इंदeding से चलेगी 23 बच के 26 मिनट पे ये इवास पहुंच जाएगी उसके बाद 23 बच के 40 मिनट पे रात को ये उजजेन पहुंच जाएगी और एक 2016-20 मिन पर नागदा पहुंच जाएगी उसके बाद ये सुबद 6 बच्के on 25 मिनट के आसपास कोटा पहुंच जाएगी बीच में बहुत सारे स्टेशन है जैसे रामगंज मंडी भवानी मंडी श्यामगर सुरासा चोमुखाल करके है विक्रमगर करके है आलोट है महितपूर मंडी है इन सब जगहों पे रुखते हुए यह ट्रेन सुबद 6 बच के 25 मिनट पे कोटा पहु दिया राजिस्तान के कोटा से और नागदा शाम को पहुंचेगी और बिट्वीन दिस यह रामगंज मंडी भवानी मंडी श्यामगर सौरासा चॉंबल हाल विक्रमगर अलोट महितपूर यह सब रुखते हुए आएगी आप नंबर से स्टेशन के कहां कहां पे टाइमिंग यह वो देख सकते हैं 0980309804 यह नंबर है इस ट्रेन का आप इस नंबर से पता कर सकते हैं और आप रिजर्वेशन भी करा सकते हैं उसके बाद यह ट्रेन उजयन 1925 पे पहुंच जाएगी दिवास पहुंच जाएगी 20 बच के 10 यानि के 8-10 पे और 21 बजे रात को 9 बजे यह इंदौर पहुंच जाएगी तो यह था फूरा एक सावन मास के लिए स्पेशल ट्रेन जो इंदौर से कोटा चल रही है अगर आप उजयन आना चाहते हैं महादेव के दर्शन के लिए इन रूट्स के स्टेशन से जरूर आएगे स्पेशल ट्रेन रेलवे के तरफ से बहु इवाद जेगी